Hello friends, you are most welcome in PVP Law online classes. Very soon result of UP PCS-J 2023 preliminary is to be announced and mains examination is to be conducted in mid of May. तो आज मैं आपको CrPC से आने वाले प्रश्नों पर चर्चा करूंगा और चर्चा में मुख्यतः मैं यह कहूंगा, बताऊंगा आपको कि किन किन टॉपिक्स को आप तैयार करिए जहां से मुख्य परीक्षा के प्रश्न आते हैं। लेकिन इससे पहले दो सूचनाएं। एक तो लॉ ऑफ एविडेंस में प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस थे 2003 टू 2028, 2018, इन सब पे मैं चर्चा कर चुका हूं। लाइव क्लास जो चलती है वो चल गई है। उन सारे वीडियोस को PVP Law Mobile App पर अपलोड कर दिया गया है। आप वहां जाइए और वहां से उसको परचेज करके देखिए। लॉ ऑफ एविडेंस पे प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन पे चर्चा की गई है। कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन बनने वाले हैं, इनकी पूरी लिस्ट है वहां, ठीक है। दूसरी चर्चा कि रिजल्ट अनाउंस होने के तुरंत बाद मैं ऑनलाइन यूपी लोकल लॉ की क्लासेस चलाने वाला हूं। लोकल लॉ की क्लासेस का मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पे चर्चा करूंगा, क्लास पूरी नहीं चलेगी। और judgment writing, pleading and drafting, ये दोनों रिजल्ट अनाउंस होने के बाद, प्री का रिजल्ट अनाउंस होने के तुरंत बाद, तो आप इसके लिए संस्थान से संपर्क कर सकते हैं 8957568536। अब आते हैं CrPC पर पूछे जाने वाले प्रश्नों से संबंधित चर्चा पर, और इसमें आप ध्यान से देखिए, मैं अगर पांच महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर चर्चा करूं, किस पांच, five very very important topics of CrPC from which questions of mains are derived, जहां से मुख्य परीक्षा के प्रश्न निकाले जाते हैं। The, the most important chapter chapter 35। Chapter 35 एकदम रट जाइए। Chapter 35, section 460, 461, very very important. Irregularities in proceeding and consequence thereof, ये जरूर पूछ रहा है। Whether a, a special kind of irregularity makes the proceeding invalid or not, ये जरूर पूछता है। It is, it is asked in every examination. हर एक परीक्षा में पूछा गया है कि फला कार्रवाई में अगर अनियमितता बरती गई तो क्या वह पूरी कार्रवाई अवैध हो जाएगी, यानी अनियमितता पर प्रभाव, अनियमितता का प्रभाव, कार्रवाई पर अनियमितता का प्रभाव हमेशा पूछा जा रहा है। Chapter 35 is most important chapter. Then chapter 15 complaint, sorry 17 charge, आरोप से संबंधित प्रश्न हमेशा बन रहे हैं। उसमें भी basically content of charge and, uh, Mode of commission of offence when to be mentioned, का अपराध करने की रीत का उल्लेख कब किया जाएगा ये पूछा जा रहा है। अल्ट्रेशन होगा तो उसका क्या फर्क पड़ेगा, सेक्शन 216। और सबसे महत्वपूर्ण जो पूछा जा रहा है, आरोप विरेचन में त्रुटि का प्रभाव, consequences of any fault in charge framing, 215 read with section 464। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको पढ़ी-, पढ़िएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों मिला करके, ठीक है। यानी चैप्टर 35 के साथ 215, 215 के इलस्ट्रेशंस पूछे जा रहे हैं, हमेशा पूछे जा रहे हैं। तो दो चैप्टर में अगर पहला इंपॉर्टेंट है 35 तो दूसरा है chapter 17। The third important, important chapter is chapter 5, arrest, the most important chapter, chapter 5 arrest. गिरफ्तारी पर हमेशा प्रश्न बन रहा है, ठीक है। मजिस्ट्रेट गिरफ्तारी करेगा तो क्या वो भी आधार बताएगा, गिरफ्तार व्यक्ति के आधार बताइए, ठीक। ये तीन चैप्टर हो गए। देन चौथा जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो है चैप्टर नंबर 6। चैप्टर 6 बहुत इंपॉर्टेंट है, process to compel a person to come before court. किसी व्यक्ति को न्यायालय में आने के लिए विवश करने के लिए आदेशिका, समन, गिरफ्तारी वारंट, अटैचमेंट और प्रोक्लेमेशन से प्रश्न नहीं आए हैं अभी तक, जहां तक मैंने देखा है, बाद में आए होंगे, लेकिन फिर भी वो चैप्टर खासकर उसका पार्ट डी बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 87, 88, 89, 80, 90, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर सेक्शंस हैं, तो ये ध्यान में दीजिएगा। और जब चैप्टर 6 पढ़ते हैं तो 7 भी जरूर पढ़िए, क्योंकि ये दोनों ही प्रोसेस से संबंधित हैं। देन एक चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट बनता है chapter 20 and 21, summary trial, summons trial, the procedure of summon trial is to be followed in summary trial. तो ट्रायल से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे हैं, जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनेगा समन ट्रायल। समन ट्रायल से क्यों बनेगा? क्योंकि समरी ट्रायल जब पूछा जाएगा तो समन ट्रायल आपको लिखना होगा। तो 20 एंड 21 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसको जरूर याद रखिएगा, इसको जरूर अच्छे से शिद्दत से पढ़िए, ठीक है। यहां से क्वेश्चन बन रहे हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो चार्ज फ्रेमिंग में जो दू-, दूसरा पार्ट है चार्ज का, चैप्टर 17 का जो पार्ट बी है, जहां, आ, जॉइंडर ऑफ चार्जेस, ओके, जहां आरोपों के संयोजन की बात की गई, वो पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां से भी क्वेश्चन आ रहा है। कुछ एक क्वेश्चन कभी-कभी चैप्टर 8 से आया है, चैप्टर 10 से क्वेश्चन आया है, ये लैंड डिस्प्यूट को कैसे सॉर्ट आउट करते हैं, पोजीशन का जो डिस्प्यूट है 145 में।
इसके अलावा चैप्टर 13, पूरे चैप्टर 13 को एक बार गो थ्रू कर लीजिए, उसको देख लीजिए। Chapter 13 jurisdiction of court, cognizance, grounds of cognizance, chapter 14। आप कहेंगे सर तब तो सब इंपॉर्टेंट है, वाकई इंपॉर्टेंट तो सब है, लेकिन जैसे अब आप चलेंगे इन्वेस्टिगेशन में सेक्शन 167, 164 एंड 174 टू 176, ये सबसे इंपॉर्टेंट मिलेंगे आपको, ठीक है। अदरवाइज क्वेश्चन तो सेक्शन 159 से भी आए हैं, 159 से क्वेश्चन है कि कोई इरेगुलरिटी बरती जा रही है एसएचओ के द्वारा, विक्टिम कह रहे हैं इरेगुलरिटीज कर रहे हैं, क्या मजिस्ट्रेट इन्वेस्टिगेशन को रोक सकता है? ये क्वेश्चन आया, दो दो बार आया है। मर्डर के केस में इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तो ये क्वेश्चन दो बार आया है इरेगुलरिटी का, इसका आंसर 159 से है और निगेटिव आंसर है कि नहीं, नहीं रोक सकते। तो आपको इस तरह से तैयार करना है CrPC. अभी आज मैंने जितना काउंट कराया इतने को आप तैयार करिए। CrPC पर मुख्य परीक्षा के प्रश्नों को मैं हल कर रहा हूं, क्लास इस समय चल रही है, आप चाहें तो जुड़ सकते हैं। शेष इससे अधिक जानकारी के लिए, संस्थान से जुड़ने के लिए आप 8957568536 पर संपर्क कर सकते हैं। रेगुलर कोर्स में सीपीसी की क्लास चल रही है इस समय। अगर फाउंडेशन बैच में कोई आपका सहयोगी, कोई मित्र, कोई शुभचिंतक जिसके आप हों जुड़ना चाहता है तो आप बता सकते हैं। सीपीसी की क्लास इस समय चल रही है। धन्यवाद।